हेलो एवरीवन, यहाँ पर आज की रीडिंग है कि ईश्वर आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, गॉड आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, जो आपको सुनना बहुत ज़्यादा अर्जेंट है गाइज। ये आपके लिए गाइडेंस के तौर पे रहेगा कि वो गॉड, वो यूनिवर्स आपको क्या सचेत करना चाह रहा है, आपसे क्या कहना चाह रहे हैं गाइस। देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है, आपको गॉड क्या संदेश देना चाह रहे हैं। सेट your self free, कहने का मतलब ये है कि आपको यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने आप को फ्री करिए, स्वतंत्र करिए, किसी चीज़ में अपने आप को बांध के मत रखिए, क्योंकि जब आप बांध के रखेंगे तो आपका पूर्ण विकास नहीं हो सकता है। आप अपने फीलिंग को, अपनी भावनाओं को, अपने इच्छाओं को पूरी तरह से अगर छोड़ेंगे तो वो आपका जो उन्नति प्रगति होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। क्योंकि यहाँ पे ये बोला जा रहा है गाइज कि आप अगर पुराने थॉट से जूझ रहे हैं, पास्ट लाइफ से जूझ रहे हैं, तो उन सबको दूर करने की कोशिश करिए और यहाँ पर अपने आप को फ्री करिए, स्वतंत्र करिए, अपने आप के मन को हल्का कीजिए। जैसे कि आपको ऐसा फील करना है कि एक आप पिंजड़े में बंद पक्षी थे और किसी ने आपको आज़ाद करिया, कर दिया, यानी स्वतंत्र होके आप एकदम स्वच्छ साफ सुथरी आकाश में उड़ रहे हैं। ठीक उसी प्रकार आप भी अपने मन रूपी चिड़िया को आप एकदम खुली हवा में छोड़ दीजिए, स्वतंत्र हवा में छोड़ दीजिए, अपने आप को एकदम फ्री कर दीजिए, तब जाके आपका उन्नति और विकास होगा गाइस। और ये तभी होगा जब आप अपने आप को, your self को फ्री करेंगे, जब अपने आप को स्वतंत्र रखेंगे, अपने आप के भावनाओं को, अपने विचारों को स्वस्थ रखेंगे, अच्छा करेंगे, तो आपकी उन्नति और प्रगति ज़रूर से ज़रूर होगी गाइस। यहाँ शेयर your dreams, यहाँ पे आपके लिए बोला जा रहा है गॉड के द्वारा कि आप अपनी भावनाओं को बहुत दबा कर रखते हैं, बहुत छुपा कर रखते हैं, ये मत करिए। आपको बोला जा रहा है गॉड के द्वारा, ईश्वर के द्वारा कि आप भावनाओं को, अपने ड्रीम को, अपने सपनों को साकार करने की कोशिश करिए। मान लीजिए किसी वजह से आपके सपने साकार नहीं हो पा रहे हैं गाइस, तो आप दूसरों से भी आप मदद ले सकते हैं, अपने बड़ों से भी मदद ले सकते हैं, अपने गुरु से मदद ले सकते हैं, अपने पेरेंट्स से मदद ले सकते हैं वृद्धि और विकास के लिए। क्योंकि यहाँ पे आपके ड्रीम्स जो हैं आप अपने अंदर ही रखे हैं, अंतर मन में रखे हैं, किसी को बता नहीं रहे हैं। जैसे कि एक पिता है, वो अपने बच्चे को कैसे प्यार से रख रहा है, लेकिन वो अपने फीलिंग को नहीं बता पाता है। ठीक उसी प्रकार आप अपने सपनों को किसी से बता नहीं पा रहे हैं, फीलिंग तो कर रहे हैं लेकिन उसको आप बयां नहीं कर पा रहे हैं। तो बयां करने की कोशिश करिए, शेयर करने की कोशिश करेंगे तो आपका जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हो जाएगा। अपने अंदर जो डर है, फियर है, एफ्रिड है, उसको दूर करने की कोशिश करिए, तभी आपको आगे जाने का मौका मिलेगा और आप बहुत ज़्यादा उन्नति करेंगे। शेयरिंग का कार्ड गाइस, आज केवल भावनाओं को शेयर करने का ही कार्ड गॉड के द्वारा, यूनिवर्स के द्वारा हो रहा है। कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा गुपचुप वाले इंसान हैं, आपके व्यक्तित्व में भी ये निकल कर आ रहा है कार्डों के द्वारा कि आप अपने आपको बहुत ही ज़्यादा गुमसुम कर लिया है, बहुत ही आप एकांत में रहने लगे हैं, आप बहुत ही ज़्यादा एकांत प्रिय पर्सन हो गए हैं। हो सकता है आपको कोई चीज़ की चिंता हो, हो सकता है आप डिप्रेशन में हो, हाँ, हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा भावुक इंसान हो, बहुत ज़्यादा आप सोचते विचारते हो, लेकिन अपनी भावनाओं को किसी के सामने आप कह नहीं पाते हैं, शेयर नहीं कर पाते हैं यहाँ पर। तो आप अगर शेयर करेंगे तो you your own abundance and having fun as well, यानी आप बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिया गया है your own abundance and having fun as well. कहने का मतलब ये है कि आप अगर अपनी भावनाओं को शेयर करते हैं, अपने भावनाओं को दबा कर नहीं रखते हैं, अपने व्यक्तिगत बातों को या कोई अच्छी बातों को आप जब शेयर करेंगे तो आपके लाइफ में खुद आप अबंडेंस ग्रेप करेंगे, खुद को आप अच्छा फील करेंगे, खुद को अपने इम्पोर्टेंस समझेंगे और आपका जो विकास है गाइज वो ऑलवेज होगा। यहाँ पर आपको खुलने की प्रवृत्ति को बोला जा रहा है। आप बहुत ही अंतर्मुखी हैं, आपको बहिर्मुखी बनने का बोला जा रहा है कि आप बहुत ही ज़्यादा हर चीज़ को छुपा कर रखते हैं, चाहे वो वस्तुएँ हों, चाहे वो भावनाएँ हैं, चाहे वो कार्य हैं, उसको आप बहुत ज़्यादा छुपा के रखते हैं। तो आप ऐसा मत करिए, क्योंकि यहाँ पे गॉड के द्वारा, यूनिवर्स के द्वारा आ रहा है कि शेयर करिए। शेयर करेंगे तो आपकी भावनाओं को पशु पक्षी भी समझेंगे, इंसान भी समझेगा और आपको खुद को बहुत ही अच्छा फील होगा गाइज।
आप ऐसा करके देखिए और अपनी भावनाओं को ज़रूर से ज़रूर साझा करिए अपने पार्टनर से, अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से, अपने माता पिता से, अपने पेरेंट्स से, अपने गुरु से। तो ये चीज़ आपको बहुत बहुत ज़्यादा सक्सेस और सफलता दिलाएगी।